नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपना चैनल raj_teach में। हम आज देखेंगे अमीन से रिलेटेड, अमीन से रिलेटेड देखेंगे अपडेट कि जो सत्रह सौ सड़सठ वैकेंसी है, जो सत्रह सौ सड़सठ वैकेंसी है उसके बारे में क्या अपडेट है, तो हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। और एक बात कहना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि बिहार में किसी प्रकार का भी वैकेंसी आता है, ऑफलाइन हो या ऑनलाइन, सबकी जानकारी इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले मिलेगी। तो बात करते हैं, यहाँ पर देखेंगे हम लोग कि बिहार सरकार पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग विज्ञापन संख्या दिया गया है। यहाँ पर देखेंगे हम लोग नीचे में कि क्या अपडेट दिया गया है। पर्यावरण एवं वन जलवायु परिवर्तन विभाग बिहार के अधीन अमीन के रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु आयोजित ऑनलाइन बेस्ड कंप्यूटर टेस्ट जो सीबीटी 2020 के आधार पर पात्रता सत्यापन एवं मूल प्रमाण पत्रों की जांच से संबंधित आवश्यक सूचना। तो यहाँ पर देखेंगे कि अमीन के रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु आयोजित ऑनलाइन बेस्ड जो 2020 के परीक्षा हुआ था उसके आधार पर पात्रता सत्यापन एवं मूल प्रमाण पत्रों की जांच जांच से संबंधित जो आप लोग को काउंसलिंग का डेट दिया गया था, जो काउंसलिंग का डेट दिया, तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग बिहार के अधीन अमीन अमीन के रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो 2020 के आधार पर पात्रता के पात्रता सत्यापन एवं मूल प्रमाण पत्रों की जान जांच हेतु प्रकाशित विज्ञापन संख्या विज्ञापन संख्या दिया गया है और दिनांक इतना आपको दिया गया है। अभिलेख सत्यापन इक्कीस बारह दो हज़ार इक्कीस के अभिलेख सत्यापन कार्यक्रम के सम्मिलित अभ्यर्थियों स्वर्ग साधारण के सुधार साधारण को सूचित किया जाता है कि युक्त विज्ञापन द्वारा प्रकाशित अभिलेख सत्यापन कार्यक्रम अपरिहित कारणों से अगले आदेश तक स्थगित किया जाता है। यानी कि आपको जो ये है रद्द नहीं किया गया है पूरी तरह से। आ, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये जो विज्ञापन को है रद्द कर दिया गया है, तो अभी पूरी तरह से रद्द नहीं किया गया है। यहाँ पर देखिए दो नंबर में पात्रता सत्यापन एवं मूल प्रमाण पत्रों की जांच से संबंधित है, पात्रता सत्यापन तथा मूल प्रमाण पत्रों की जांच से संबंधित अभिलेख सत्यापन कार्यक्रम की तिथि से संबंधित जानकारी पार्षद के वेबसाइट उसी पर वेबसाइट पर आपको एवं राज्य के प्रमुख समाचार पत्रों के माध्यम से यथावत दे दी जाएगी। मतलब आप लोग को इसकी सूचना जो है मिल जाएगी। तो आने वाले समय में अभी तो बिहार की स्थिति जो कोरोना के वजह से है, लॉकडाउन के स्थिति में है, तो अभी तो मतलब कुछ नहीं इसके बारे में कहा जाता है, कहा जा सकता है, लेकिन आपको इसके बारे में जल्द ही आप लोग को देखिए यहाँ पर दिया गया है कि वेबसाइट के माध्यम से या प्रमुख समाचार पत्रों के माध्यम से आपको इसकी जानकारी दी जाएगी कि इसका जो है कब से पत, मूल प्रमाण पत्रों एवं का जांच की जाएगी, यानी इसका कब से डीवी होगा। तो जब भी इसका इन्फॉर्मेशन और कोई अपडेट आता है हम आपको तुरंत वीडियो बनाकर इन्फॉर्म कर देंगे। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।